हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इन्फॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों इंडिया पोस्ट की तरफ से, भारतीय डाक की तरफ से, जिसमें कि दोबारा से आवेदन मांगे गए हैं जीडीएस की पोस्ट के लिए, ग्रामीण डाक सेवक की पोस्ट के लिए। और आप ज़रूर इसमें जो है आवेदन करिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। डिटेल में बात करेंगे हम इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, लेकिन उससे पहले बता देता हूँ कि अगर आपने टेंथ करी हुई है, ट्वेल्थ करी हुई है, आप एलिजिबल हैं। उसके अलावा किसी भी तरह का यहाँ पे जो है वो एग्ज़ाम नहीं होने वाला, किसी तरह का जो है वो इंटरव्यू नहीं होने वाला, डायरेक्ट मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन जो है वो होने वाला है। और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो एक तरह से परमानेंट जॉब आपको जो है वो मिल जाएगी पोस्ट ऑफिस के अंदर। उसके अलावा दोस्तों हम लोग बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कौन कौन एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। ग्रामीण डाक सेवक नाम से क्लियर हो जाता है कि आपका काम क्या रहने वाला है। ग्राम क्षेत्र में जो है आपका काम रहता है, यानी कि जो विलेजेस होते हैं वहीं पे आपको जो है वो काम करना पड़ता है। फिलहाल जो है वो दो स्टेट के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी करा गया है और अगर आप इन दोनों स्टेट्स में से किसी एक स्टेट से आते हैं तो ही अप्लाई करिएगा, क्योंकि हो सकता है आने वाले दिनों में आपकी अपनी स्टेट के लिए रिक्रूटमेंट आ जाए, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए। फिलहाल रिक्रूटमेंट जो है वो केरला और छत्तीसगढ़ के लिए है। बाकी जिन लोगों ने पंजाब के लिए आवेदन करा था उनको मैं बताना चाहता हूं कि रिजल्ट आ चुका है। यहाँ पे क्लिक करके आपका रिजल्ट जो है वो डाउनलोड हो जाएगा और आप अपना नाम देख लीजिए अगर आपने अप्लाई करा था तो। बाकी 90% से ज़्यादा मार्क्स थे आपके तो ही सिलेक्शन हुआ है, क्योंकि जो मैंने देखा है 90% से ऊपर वालों का ही ज़्यादा जो है वो सिलेक्शन होने के चांसेस होते हैं। बाकी आप कुछ कह नहीं सकते हैं, मेरिट बेसिस पे उस टाइम पे कितने लोग आवेदन करते हैं, बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। बाकी आप ज़रूर आवेदन कीजिएगा अगर आपके जो है वो मार्क्स थोड़े अच्छे हैं तो। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो छत्तीसगढ़ और केरला के लिए रिक्रूटमेंट है, तो अगर आप आते हैं छत्तीसगढ़ से, केरला से तो ही अप्लाई करिएगा, क्योंकि लोकल लैंग्वेज का ज्ञान आपको होना चाहिए। आठ तीन दो हज़ार इक्कीस से आवेदन शुरू हो चुके हैं, जो कि चलेंगे सात चार दो हज़ार इक्कीस तक, और इसी के बीच में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। नोटिफिकेशन की बात करें तो जैसे आप ऊपर क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन जो है वो नीचे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और जैसे ही डाउनलोड हो जाता है उसके बाद आप इस नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फीस जो है वो फीस पेमेंट करनी है, उसके बाद Apply Online जो है करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये रखी गई है। बाकी एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट के लिए किसी भी तरह की फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, आप बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास दोस्तों मांगा गया है, टेंथ पास और साथ में आपके पास जो है वो कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए। लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर की जानकारी नहीं है तो आपने टेन प्लस टू में अगर अपनी जो है कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है तो फिर आपको किसी भी तरह के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं। बाकी दोस्तों बात करें एज लिमिट की तो अठारह से लेकर चालीस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया है। आपकी एज अठारह से कम और चालीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो है वो नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है और अभी ओपन जो है वो हो चुका है नोटिफिकेशन।
तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें लिखी गई जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आपका काम बता देता हूँ कि विलेजेस के अंदर आपका काम रहता है, वहीं पे आपको इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी मिलती है, ऑफिस मिलता है, उसके अलावा जो है आपको इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिलती है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ साथ आपको जो है वो टू व्हीलर चलाना आना चाहिए। अगर आप टू व्हीलर चला सकते हैं तो ही इसमें जो है आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि टेंथ आपकी होनी चाहिए, साथ में जो है वो मैथमेटिक्स में पासिंग मार्क्स आपके होने चाहिए, लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। जिस भी स्टेट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, कंपलसरी है ये चीज़, ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखिएगा। बाकी दोस्तों कंप्यूटर का जो है वो बेसिक कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपको जो है वो चाहिए, लेकिन अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आपने ट्वेल्थ में अगर जो है वो कंप्यूटर सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है तो आपको किसी भी तरह के अलग से सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, आप टेन प्लस टू का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं कंप्यूटर सर्टिफिकेट की जगह। उसके अलावा दोस्तों बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग, ये भी चीज़ें जो है वो कंपलसरी हैं। टू व्हीलर आपको चलाना आना चाहिए तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। शुरुआत में मैंने आपको बता दिया अप्लाई आपको कैसे करना है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस मैंने बताया कि मेरिट बेसिस पे कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन करे हैं अपनी क्वालिफिकेशन में, उसी के अकॉर्डिंग जो है मेरिट लिस्ट निकाली जाती है। और यहाँ पे वैकेंसी जो है वो तीन हज़ार से ज़्यादा की है, पंद्रह पंद्रह सौ के करीब जो है वो वैकेंसीज है दोनों ही स्टेट्स में। तो अगर आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा, हो सकता है जो आपके मार्क्स अगर थोड़े अच्छे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाए। तो ये रिक्रूटमेंट है बिना एग्जाम के हैं और उसके अलावा बिना इंटरव्यू के है, तो ज़रूर आवेदन करिएगा। एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये रखी गई है अगर आप अनरिजर्व से आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर बात करें female candidate, S C S T candidate, P W D candidate, इनको किसी भी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करने के लिए शुरुआत में मैंने आपको लिंक बताया, वहीं पे आके आपको अप्लाई करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्ट आप वहां पे पहुंच जाएंगे। जैसे वो लिंक पे क्लिक करेंगे, टाइटल के ऊपर क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, उसके ऊपर जो है वो Apply Online का लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके हमारी वेबसाइट पर सारी जानकारी रीड करिए, उसके बाद आप यहाँ पे आके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है जीडीएस इंडिया पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, एलिजिबल होने पे आप अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, समझ आया होगा। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं कमेंट सेक्शन में पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।